हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल Bharat's Biology में। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे।
सो, आज हम बात करने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वह है क्रोमोसोम। तो वन बाय वन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि क्रोमोसोम होता क्या है, क्या इसकी मॉर्फोलॉजी है, ये कितने टाइप्स का होता है एंड इसके functions के बारे में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज्वाइन करें। वहाँ पर मैं अपने सभी वीडियोस के पीडीएफ नोट्स अपलोड करता रहता हूँ एंड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे को डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। क्रोमोसोम की बात करें तो क्रोमोसोम्स हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर जितना भी जेनेटिक मटेरियल होता है उसको अपने अंदर स्टोर करके रखता है। एंड जब हमारा सेल का डिवीजन होता है उस दौरान वो जो जेनेटिक मटेरियल होता है क्रोमोसोम के अंदर वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है हमारे दोनों सेल्स के अंदर। तो बेसिकली क्रोमोसोम का वर्क क्या होता है कि जो हमारी सेल डिवीजन होती है, एक सेल से दो सेल बनती हैं, यानी पेरेंटल सेल से जो हमारी नई डॉटर सेल्स का निर्माण होता है उस दौरान जो जेनेटिक मटेरियल है उसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना हमारे क्रोमोसोम्स का बेसिकली वर्क होता है। क्रोमोसोम्स हमारी रॉड शेप की बॉडीज होती हैं और क्रोमोसोम्स को हम जब हमारा माइटोसिस सेल डिवीजन होता है तो उसके अंदर हमारा मेटाफेज एक स्टेज आती है जिस फेज के अंदर हम क्रोमोसोम्स को देख पाते हैं और ये देखने में डार्क कलर की होती हैं। क्रोमोसोम को सबसे पहले डिस्कवर करा था हमारे साइंटिस्ट स्ट्रॉसबर्गर ने इन 1875। उसके बाद जो इसको नाम दिया गया क्रोमोसोम, ये नाम दिया गया था हमारे साइंटिस्ट वेल्डेयर के द्वारा इन 1888 में। और जो हमारा वर्ड है क्रोमोसोम, इसके मीनिंग के बारे में बात करें तो ये जो वर्ड है क्रोमा, क्रोमा का मीन होता है कलर एंड सोमा का मीन होता है बॉडी। तो क्रोमोसोम्स जो होती हैं वो हमारी कलर्ड बॉडीज होती हैं। आगे बात करें तो जितने भी हमारे यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनका जेनेटिक मटेरियल हमारे क्रोमोसोम्स के अंदर स्टोर रहता है। और जितने भी यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके अंदर ज़्यादातर 10 से लेके 50 तक क्रोमोसोम्स उनकी सेल्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। इंसानों की बात करें तो इंसानों की बॉडी के अंदर 46 क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं एंड 23 आइडेंटिकल पेयर्स प्रेजेंट होते हैं। जब हम क्रोमोसोम्स की बात करते हैं तो हमारी दो नए टर्म्स निकल के आते हैं, haploid cells and diploid cells. तो वन बाय वन दोनों के बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं गैमेट्स के बारे में कि गैमेट्स क्या होते हैं। तो गैमेट्स का रोल क्या होता है किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर। गैमेट्स का जो मेजर रोल रहता है वो रोल ये रहता है कि जब हमारे सेल का डिवीजन होता है, एक सेल से दो सेल बनते हैं, दो सेल से चार, तो उन सेल्स का जो डिवीजन हो रहा है उस दौरान जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हमारी सेल के अंदर प्रेजेंट है, जो जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट है, वो इक्वल अमाउंट में डिस्ट्रीब्यूट हो दोनों डॉटर सेल्स के अंदर।
हम इंसानों के अंदर जो गैमेट्स हैं उसके अंदर हमारे 23 क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। जो हमारे हैप्लॉइड सेल्स होते हैं उनके अंदर N number of chromosome present होते हैं। सपोज करिए कोई ऑर्गेनिज्म है एंड वो हैप्लॉइड सेल्स हैं उसके अंदर, तो अगर उसके अंदर दो क्रोमोसोम प्रेजेंट हैं तो उसके अंदर सिर्फ दो ही क्रोमोसोम प्रेजेंट होंगे, क्योंकि उसके अंदर एन क्रोमोसोम वाला सिस्टम है। बट जो हमारी डाइप्लॉइड सेल्स होती है इसके अंदर ऐसा नहीं होता है। इसके अंदर क्या है, अगर हमारी दो सेल्स होती हैं तो उसमें ऑटोमेटिकली टू की मल्टीप्लिकेशन हो जाता है एंड टू इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर। एन होता है नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स एंड जितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं उनके अंदर हमारी टू का मल्टीप्लिकेशन हो जाता है डिप्लॉइड सेल्स के अंदर। क्रोमोसोम्स के टाइप्स के बारे में बात करें तो बेसिकली हमारे क्रोमोसोम्स टू टाइप्स के होते हैं। पहले होते हैं ऑटोसोम्स एंड सेकंड होते हैं सेक्स क्रोमोसोम। सेक्स क्रोमोसोम को हम जीनोसोम्स में बोल देते हैं। फर्स्टली बात करेंगे ऑटोसोम्स के बारे में। ऑटोसोम्स का जो मेजर रोल रहता है वो रोल रहता है किसी भी ऑर्गेनिज्म की जो पूरी की पूरी बॉडी की ग्रोथ है, जो उसके करेक्टर्स हैं उनको कंट्रोल करना। लाइक इंसान है कोई भी, तो इंसान के जो हेयर्स होंगे, उसकी बॉडी की जो ग्रोथ होगी, उसकी हाइट होगी, ये सभी जितने भी करेक्टर्स हैं वो ऑटोसोम्स के ऊपर रेस्पॉन्सिबल होंगे। बट जो हमारे सेक्स क्रोमोसोम्स हैं इनका अलग रोल रहता है। सेक्स क्रोमोसोम डिसाइड करते हैं कि कोई भी जो ऑर्गेनिज्म होगा वो मेल होगा या फीमेल। सेक्स क्रोमोसोम्स के अंदर हमारी दो टर्म्स होती हैं, एक होती है हेटेरोसोम्स एंड सेकंड होती है होमोसोम्स। हेटेरोसोम्स हमारे वो पेयर्स होते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट क्रोमोसोम कैरी करते हैं, बट होमोसोम्स के अंदर क्या होता है, हमारे सेम क्रोमोसोम कैरी करता है कोई भी एक क्रोमोसोम का पेयर। इंसानों में लड़कों के अंदर जो क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं वो होते हैं एक्स एंड वाई, यानी डिफरेंट डिफरेंट होंगे तो लड़का होगा, एंड अगर हमारे क्रोमोसोम सेम है एक्स एक्स तो वो करेक्टर जो होगा वो हमारा फीमेल का होगा। बट बर्ड्स के अंदर थोड़ा डिफरेंट होता है, जो हमारे बर्ड्स के अंदर सेम पेयर के क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं वो मेल के अंदर होते हैं एंड फीमेल के अंदर डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। तो क्रोमोसोम्स की जो मॉर्फोलॉजी होती है वो हम मिटोटिक मेटाफेज के अंदर अच्छे से इसको स्टडी कर पाते हैं। क्रोमोसोम्स की जो मॉर्फोलॉजी होती है वो चेंज होती रहती है सेल डिवीजन के दौरान। क्रोमोसोम्स हमारे thin coiled elastic and thread like structure होते हैं, इनको हम इंटरफेस के दौरान देख पाते हैं। माइटोसिस फेज के दौरान हमारी जो सेल होती है वो डिवाइड होती है दो अलग-अलग डॉटर सेल्स के अंदर, और उस दौरान जो हमारा क्रोमोसोम होता है वो इक्वली डिवाइड हो जाता है एंड दोनों डॉटर सेल्स के अंदर इक्वल अमाउंट में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। सेल की जो हम स्ट्रक्चर की स्टडी करते हैं वो हम मिटोटिक मेटाफेज के अंदर स्टडी करते हैं। क्रोमोसोम के साइज के बारे में बात करें तो क्रोमोसोम का जो साइज होता है वो 0.25 माइक्रोमीटर से लेकर 30 माइक्रोमीटर तक प्रेजेंट होता है हमारे ऑर्गेनिजम्स के अंदर। क्रोमोसोम्स होते हैं उसकी दो आर्म्स प्रेजेंट होती हैं, दो ऊपर की साइड में और दो नीचे की साइड में। इनके बारे में बात करें तो ये आर्म टू टाइप्स की होती हैं, एक पी आर्म होती है और एक क्यू आर्म। इनके बारे में आगे आपको डिटेल में समझाता हूँ।
क्रोमोसोम के अंदर देखिए ये हमारा सेंट्रोमियर प्रेजेंट होता है सेंटर में, इसको बोलते हैं सेंट्रोमियर। जो हमारी पी आर्म होती है वो ऊपर की साइड में होती है, जो शॉर्ट होती है, एंड क्यू आर्म हमारी साइज में बड़ी होती है, एंड ये जो ऊपर की साइड में प्रेजेंट हो इनको बोलते हैं टीलोमेयर। और इनको जो हम जूम करके देखते हैं तो हमारी मैट्रिक्स निकल के आती है डीएनए की, इसको और ज़्यादा जूम करके देखते हैं तो हमारी डीएनए की डबल हेलिकल स्ट्रक्चर निकल के आती है, एंड उसके अंदर ये हमारे बेस पर प्रेजेंट है। ये क्रोमोसोम को हम एकदम डीपली यहाँ पर देख पा रहे हैं। यहाँ पर इस चार्ट में दे रखा है कि हमारे जितने भी अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके अंदर कितने कितने क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं। ह्यूमंस के अंदर 46 होते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के सभी के यहाँ पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स मेंशन कर रखे हैं। आप इस वीडियो को यहीं पर रोक कर इनको नोट डाउन कर सकते हैं। क्रोमोसोम्स को चार अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करा गया है उसके सेंट्रोमियर की पोजीशन के हिसाब से। तो जहां पर हमारा सेंट्रोमियर बिल्कुल सेंटर में प्रेजेंट होता है उन क्रोमोसोम्स को बोलते हैं हम मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम। जिन क्रोमोसोम्स के अंदर हमारा सेंट्रोमियर थोड़ा सा ऊपर की साइड में प्रेजेंट होता है इन क्रोमोसोम्स को बोलते हैं हम सब मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम। थर्ड टाइप के जो हमारे क्रोमोसोम्स आते हैं इनके अंदर हमारा जो सेंट्रोमियर होता है एकदम ऊपर की साइड में होता है, इनको बोलते हैं हम एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम। एंड जो हमारे लास्ट वन क्रोमोसोम होते हैं इनको बोलते हैं टीलोसेंट्रिक। इनका जो सेंट्रोमियर होता है ये एकदम ऊपर की साइड में प्रेजेंट होता है, इसमें सिर्फ टू आर्म्स ही प्रेजेंट होती हैं। क्रोमोसोम के केमिकल कंपोजिशन की बात करें तो क्रोमोसोम हमारा मिलकर बना होता है प्रोटीन एंड न्यूक्लिक एसिड से, जिसमें हमारा डीएनए 35% प्रेजेंट होता है एंड आरएनए 5% एंड जो प्रोटीन की मात्रा होती है वो होती है 60%। इन तीन अलग-अलग कंपोनेंट से मिलकर हमारा क्रोमोसोम बनता है। क्रोमोसोम हमारा पैकेजिंग मटेरियल होता है जो डीएनए एंड प्रोटीन को एक जगह बाइंड करता है। प्रोटीन सिंथेसिस के अंदर भी क्रोमोसोम का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है। किसी भी ऑर्गेनिज्म की जो बॉडी का डेवलपमेंट है उसमें भी क्रोमोसोम का काफ़ी ज़्यादा योगदान रहता है। क्रोमोसोम्स हमारे जेनेटिक मटेरियल का व्हीकल है जो एक सेल से दूसरी सेल के अंदर इसको ट्रांसफ़र करता है। क्रोमोसोम्स हमारे जेनेटिक मटेरियल को प्रोटेक्ट करके रखता है एंड उसको डैमेज होने से बचाता है सेल डिवीजन के दौरान। तो आज हमने क्रोमोसोम्स के बारे में बात करी, इसके टाइप्स के बारे में बात करी, मॉर्फोलॉजी के बारे में बात करी एंड functions के बारे में। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।